देखिए, जो Geography की हमने सीरीज़ स्टार्ट की है, इससे पहले हमने एक वीडियो देख चुके हैं जिसमें टोटल 50 क्वेश्चनों को कवर किया गया। चलते हैं देखिए फिर से अगले 50 क्वेश्चनों को इसमें डिस्कस करते हैं। पहले पॉइंट में देखिए आपसे क्या कहा गया, भारत की सबसे लंबी सीमा देश किसके साथ में लगी है, तो आप बताएंगे आंसर होगा बांग्लादेश। भारत की सबसे लंबी सीमा किस देश के साथ लगी है, तो आंसर क्या होगा बांग्लादेश। कितनी लगी है, लगभग चालीस छियानवे किलोमीटर लगी है, 4690। भारत की सबसे लंबी सीमा देश किसके, बांग्लादेश के साथ, जो ये लिखा 4096 किलोमीटर है। भारत जो है, बांग्लादेश भारत के असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा व पश्चिम बंगाल राज्यों से संबंध है। बांग्लादेश के बाद सबसे बड़ी सीमा किसके साथ लगी है, तो आप बताएंगे चीन के साथ लगी है, उनतालीस सत्रह किलोमीटर। भारत का तीसरा सबसे बड़ा सीमा पाकिस्तान से लगता है, तैंतीस दस किलोमीटर। और भारत की सबसे छोटी सीमा किसके साथ लगता है, तो आप आंसर बताएंगे 106 किलोमीटर अफगानिस्तान से लगता है। नेक्स्ट है सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी कहाँ पर स्थित है, तो आप बताएंगे गुड़गांव में ही। धरती के एक प्राकृतिक उपग्रह कितने हैं, तो आप बताएंगे एक है जिसका नाम है चंद्रमा। नेक्स्ट, ब्लू मून क्या है, तो महीने में आने वाला दूसरा पूरा चांद किसके नाम से जाना जाता है, ब्लू मून के नाम से जाना जाता। नेक्स्ट, किस दिन को विश्व जल दिवस के रूप में बनाया जाता है, तो सभी जानते हैं 22 मार्च को क्या बनाया जाता है, वाटर डे या विश्व जल दिवस बनाया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं देखिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। भूकंप आने का कारण क्या है, तो आप बताएंगे पृथ्वी की विवर्तनिक प्लेटों या टेक्टोनिक प्लेटों की गति कहलाता। नेक्स्ट, चंद्र ग्रहण कब होता, तो आप बताएंगे पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाता तो उसे कहते हैं चंद्र ग्रहण। नेक्स्ट है, हेली धूमकेतु में कौन से साल में पृथ्वी के आसपास के क्षेत्र में लौटने की उम्मीद है, तो आप बताएंगे 2061 में। सी ऑफ ट्रिविलिटी कहाँ पे है, तो आप बताएंगे चंद्रमा पे। सबसे उष्ण ग्रह कौन सा होता है, तो आप बताएंगे वीनस। सबसे गर्म ग्रह पूछने लगे तो आप बताएंगे वीनस, मतलब शुक्र हो जाएगा। पृथ्वी के अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है, तो आप बताएंगे भूगर्भ शास्त्र। किसको कहते हैं, भूगर्भ शास्त्र। मरियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित है, तो आप बताएंगे प्रशांत महासागर में। और पिछली वीडियो में गया था सुंडा गर्त किस महासागर में, तो आप बताएंगे हिंद महासागर में। नेक्स्ट चलते हैं देखिए इसके बाद बाल्टिक समुद्र को उत्तरी समुद्र से मिलाने वाली नहर है, तो आप बताएंगे कील नहर हो जाएगा। बाघ परियोजना कब आरंभ की गई, तो 1973 में प्रारंभ की गई है। दचीग्राम अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है, तो बताएंगे जम्मू कश्मीर में हो जाएगा। किस महासागर में कैप कैमोरिन स्थित, हिंद महासागर, तो आप बताएंगे हिंद महासागर में। पूछेगा किस महासागर में कैप कैमोरिन है, तो आप बताएंगे हिंद महासागर हो जाएगा। नेक्स्ट, समुद्री जल में कौन सा यौगिक सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, तो ये सभी जानते हैं सोडियम क्लोराइड हो जाएगा। नेक्स्ट है, झीलों के अध्ययन को क्या कहते हैं, तो आप बताएंगे लिम्नोलॉजी। ये पहले क्वेश्चन में भी आया था, पहली वीडियो में भी आया था। गोल्डन रॉक पगोड़ा किस देश में है, तो आप बताएंगे म्यांमार में। जो गोल्डन रॉक पगोड़ा किस देश में, तो म्यांमार को जाना जाता है।
अफ्रीका का सबसे ऊंचा पर्वत है किलिमंजारो, तो वो किस देश में? तो आप बताएंगे तंजानिया में, और तंजानिया की राजधानी क्या है? डोडोमा है। नेक्स्ट, विश्व का सबसे बड़ा कोरल ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर है? तो आप बताएंगे ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट बैरियर रीफ जो है। नेक्स्ट चलते हैं देखिए क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। ओजोन परत किस स्तर में पाया जाता है? तो आप बताएंगे 30 से 50 किलोमीटर की ऊंचाई पर ये पाया जाता है। सुंडागर्त ये देखिए पहले भी आया था हिंद महासागर में। पनामा नहर किसको जोड़ती है? तो आप बताएंगे अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से। मीटरोलॉजी अध्ययन है तो आप बताएंगे मौसम का है। भारत और श्रीलंका के बीच कौन सा द्वीप है? तो रामेश्वरम है। क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे भारत का स्थान कौन सा? तो आप बताएंगे सातवां है। वायुमंडल किस परत में ओजोन परत होती है? तो बताएंगे स्ट्रेटोस्फीयर में। भारत में सबसे प्राचीन तेल शोधन कहाँ पर स्थित है? तो डिगबोई हो जाएगा। विली विली है तो ऑस्ट्रेलिया में चलने वाली उष्णकटिबंधीय चक्रात को कहते हैं विली विली। हवा में अम्ल वर्षा के छोड़े जाने का कारण क्या है? तो आप बताएंगे सल्फर डाइऑक्साइड व नाइट्रोजन ऑक्साइड है। नेक्स्ट, रोहतांग दर्रा अव्यवस्थित है तो आप बताएंगे हिमाचल प्रदेश में। रोहतांग दर्रा कहाँ पे है? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट चलते हैं देखें इसके बाद चिपको आंदोलन मूल रूप से किसके विरुद्ध था? तो आप बताएंगे वन कटाई से था ये। माओरी जनजाति निवास क्षेत्र पाया जाता है तो आप आंसर बताएंगे न्यूजीलैंड में। वायुमंडल में ओजोन को मापने के लिए यूवी स्पेक्ट्रोमीटर किसने विकसित किया? तो आप बताएंगे प्रोफेसर जी एम डोबसन ने किया है। भारत का मानक समय कितना देशांतर स्थानीय समय है? तो आप बताएंगे साढ़े बयासी डिग्री। भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा कहलाती है तो बताएंगे मैकमोहन रेखा हो जाएगा। सूरत किस नदी पर बसा? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताएंगे ताप्ती नदी पर बसा हुआ है। मुल्ली पेरियार बांध किन नदी के बीच का विषय है? तो आप बताएंगे केरल व तमिलनाडु का है। भारत में श्वेत क्रांति का जनक किसे माना जाता है? तो बताएंगे वर्गीज कुरियन को। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो आप बताएंगे गोवा हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं देखिए इसके बाद रिहंद बांध किस राज्य में है? तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा, उत्तर प्रदेश में है और रिहंद नदी पर ही है। केवला देव अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो आंसर होगा राजस्थान। अलमाटी बांध किन के बीच विवाद का कारण है? तो आप बताएंगे आंध्र प्रदेश व कर्नाटक। भारत, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी पूछने लगे तो अन्नमुडी केरल में ही। जोग प्रपात जलप्रपात पूछने लगे तो आप बताएंगे कर्नाटक में भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात है। और भारतीय भू वैज्ञानिक सर्वेक्षण की स्थापना कब की गई? तो बताएंगे अट्ठारह सौ इक्यावन में। एम एस स्वामीनाथन नामक भारतीय अनुवांशिकी किस प्रमुख भूमिका निभाई थी? तो आप बताएंगे हरित क्रांति में। सबसे लंबी तटीय रेखा लगने वाला राज्य कौन सा? तो गुजरात। वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो आप आंसर बताएंगे बैरोमीटर। किसका प्रयोग किया जाता? बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता।